नमस्कार दोस्तों, मैं अजीत साहब का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, अगर आपने भी सहारा इंडिया में पेमेंट डिपॉजिट किया है या फिर आपके कोई रिश्तेदार रिलेशन वाले जो है सहारा में पेमेंट को डिपॉजिट किए हैं या invest किए हैं जिसको कहते हैं, तो वो अपना रिफंड के लिए आवेदन कैसे करेंगे, तो आज की इस वीडियो में हम उसी की जानकारी देने वाले हैं। तो उसके लिए आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को subscribe करें, बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि हमारे चैनल पर आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, मिनिस्ट्री ऑफ कॉपरेशन यानी सहकारिता मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा एक पोर्टल लॉन्च किया गया है जिसका नाम है C R C S refund portal. इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से क्लिक करके डायरेक्ट पोर्टल पर विजिट कर सकते हैं। इसके तहत इस पोर्टल के माध्यम से आप अपने क्लेम का रिक्वेस्ट प्रोसेस करेंगे और मात्र 45 दिन में आपको रिफंड मिल जाएगा। तो चलिए, कैसे आप रिफंड के लिए प्रोसेस करेंगे उसकी पूरी डिटेल्स में जानकारी देखते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आप जब इस पोर्टल पर विजिट करेंगे तो आपके सामने पोर्टल का पूरा इंटरफेस ओपन होगा। तो दोस्तों, ये है ऑफिशियल पोर्टल, आप देख सकते हैं W W dot M O C refund dot C R C S dot G O V dot in. आप जो भी पोर्टल ओपन करेंगे तो आप देखिएगा कि आपके पोर्टल में dot G O V dot in होना चाहिए, क्योंकि यही एक जेन्युइन वेबसाइट है। अदरवाइज़ आप किसी अन्य वेबसाइट पर जाकर प्रोसेस करते हैं तो आपका डाटा लीक होने की भी समस्या आती है। तो जब भी गवर्नमेंट वेबसाइट पे आए तो dot G O V dot in last में ज़रूर चेक करें। तो दोस्तों, सबसे पहले फर्स्ट पेज पे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। जब भी आप इस पोर्टल को ओपन करेंगे तो सबसे पहले आपके सामने जमाकर्ता पंजीयन, जमाकर्ता लॉगिन, सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर है, आवेदन कैसे करें, समान प्रश्न, उपयोगकर्ता यानी यूज़र मैनुअल और शिकायत। अगर किसी प्रकार की कोई समस्या है तो दो हेल्पलाइन नंबर भी आपको दिए गए हैं, आप इस नंबर पर कांटेक्ट करके बात भी कर सकते हैं, अपनी समस्या को बताकर वहां से सॉल्व भी करा सकते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि इतने सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद दोस्तों, आपको जमाकर्ता पंजीयन वाले ऑप्शन पे करना है क्लिक। जैसे ही आप जमाकर्ता वाले पंजीयन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। तो आप अपना जमाकर्ता वाले पंजीयन वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करिए। उसके बाद आपको आपके आधार का अंतिम चार अंक फिलअप करना है। अगर आपके आधार कार्ड का जो चार अंक होता है, लास्ट के फोर डिजिट, लास्ट के चार अंक आपको यहाँ पे फिलअप करना है। यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिल जाएगा आधार नंबर अंतिम के चार अंक। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर, जो भी आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है उसको फिलअप करें। उसके बाद ओटीपी प्राप्त करे वाले ऑप्शन पे क्लिक करें। तो आप अपना आधार कार्ड में लिंक किया हुआ मोबाइल नंबर ही फिलअप करें, उसमें एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। उस ओटीपी को फिलअप करके आपकी जो लॉगिन प्रोसेस के लिए आईडी पासवर्ड होती है वो क्रिएट होकर आ जाएगा। तो कुछ इस तरीके का ओटीपी फिलअप करने के लिए एक ऑप्शंस मिलेगा, जैसे कि आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो आप अपना ओटीपी जो भी आपके मोबाइल नंबर पे आएगा उसको ओटीपी को फिलअप करना है। उसके बाद लॉगिन के लिए यूज़र आईडी पासवर्ड क्रिएट हो जाएगा। फिर उसके बाद जस्ट बाजू में ही आपको ऑप्शंस मिलेगा जमाकर्ता लॉगिन का। आपने जमाकर्ता का यूज़र पंजीयन कर लिया, अब जमाकर्ता लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यानी जो भी आपके यूज़र आईडी एंड पासवर्ड है उसके माध्यम से आपको लॉगिन करना है। तो जमाकर्ता वाले लॉगिन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो पुनः आपके मोबाइल का नंबर और लास्ट के आधार कार्ड के चार अंक का ऑप्शन फिर से मिलेगा। तो आपको आधार कार्ड के चार अंक फिर से फिलअप करना है जो कि लास्ट के होने चाहिए। फिर मोबाइल नंबर, फिर ओटीपी प्राप्त करे वाले ऑप्शन पे क्लिक करें। उसके बाद दोस्तों ओटीपी आएगा, फिर वही सेम प्रक्रिया होगी जो पहले आपने फर्स्ट स्टेप में जमाकर्ता पंजीयन वाले पे क्लिक करके किया था। अब आप जमाकर्ता लॉगिन वाले में जाएंगे तो सेम वही प्रोसेस होगा, यही आपका आईडी एंड पासवर्ड है। उसके बाद ओटीपी आएगा, ओटीपी को फिलअप कीजिए। ओटीपी को फिलअप करने के बाद जैसे ही आप ओटीपी सब सत्यापित करे वाले ऑप्शन पे करते हैं क्लिक, उसके बाद आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। आप आवेदन भरने के लिए आपके पास छः स्टेप का ऑप्शंस मिलेगा। सबसे पहले UIDAI घोषणा, आपको यहाँ पे डिक्लेरेशन करना है। यहाँ पे नियम एंड शर्तें हैं, इसको आप पढ़ लें। यहाँ पे इसको क्लिक करें, उसके बाद मैं सहमत हूँ उस पर क्लिक करें। फिर उसके बाद व्यक्तिगत विवरण, दावा विवरण, प्रपत्र जनरेट, दस्तावेज अपलोड, उसके बाद धन्यवाद। ये इतने स्टेप में आपको इस फॉर्म को फिलअप करना है। तो जैसे ही I accept वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करते हैं, टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करने के बाद उसके बाद आगे आपको फिलअप करने का ऑप्शन आपको मिलेगा। तो व्यक्तिगत विवरण के लिए आपको अपना आधार का यहाँ पे बारह अंक फिलअप करना होगा। पूरा आधार नंबर फिलअप करें, ओटीपी प्राप्त करे वाला ऑप्शन उसके जस्ट बाजू में ही मिलेगा, उस पर क्लिक करें, ओटीपी आएगा, ओटीपी को फिलअप करें, ओटीपी सत्यापित करें। जैसे ही सत्यापित करते हैं तो आधार कार्ड के हिसाब से आपका पूरा नाम डाटा आपके स्क्रीन पे ओपन होकर आ जाएगा। तो आपके सामने इस तरीके का आपका विवरण आधार से प्राप्त किया गया लिखा हुआ मिलेगा, जिसमें आपका नाम, first name, middle name, last name, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ और फादर नेम, ये इस तरीके का ऑप्शन आपके स्क्रीन पे ओपन होकर आ जाएगा। उसके बाद आपको को दोस्तों थर्ड स्टेप जो है उसको ओपन करना है। तो थर्ड स्टेप में आपको दावा विवरण करना है, कितना आपका पेमेंट फंसा है उसके संबंधित में डिटेल्स यहाँ पे फिलअप करनी है।
उससे पहले अगर आप अपना फादर नेम में कोई संशोधन करना चाहते हैं तो उसको भी कर सकते हैं। आप अपना ईमेल आईडी को भी ऐड कर सकते हैं। ईमेल आईडी आप कंपलसरी ऐड कर लें क्योंकि उस पे और मोबाइल पे दोनों पे आपको अपडेट प्रॉपर मिलता रहेगा। तो ईमेल आईडी लिखें, उसके बाद ईमेल सहेजे वाले ऑप्शन पे क्लिक करें, उसके बाद अगला बटन पे क्लिक करें तो आपके सामने इस तरीके का मिल जाएगा। व्यक्तिगत विवरण सफलतापूर्वक सहेजा गया नहीं, ऐड कर लिया गया है। अब आपको जब क्लेम करना है तो यहाँ पे सबसे पहले क्लेम में यहाँ पे सोसाइटी का नाम, तो यहाँ पे चारों सोसाइटीज़ के नाम मिलेंगे। जिस भी सोसाइटी आपके सर्टिफिकेट में उस सोसाइटी का नाम लिखा होगा कि किस कोऑपरेटिव सोसाइटी में आपका पेमेंट जमा है, उसका नाम मिल जाएगा, उसको यहाँ पे सेलेक्ट करें। उसके बाद आप अपने बॉन्ड में देखेंगे आपको एक मेंबर नंबर मिलेगा, उस मेंबर नंबर को यहाँ पे फिलअप करें। उसके उस मेंबर बॉन्ड में ही एक खाता नंबर मिलेगा, उसको भी फिलअप करना है। आपका जो प्रमाण पत्र है उसमें एक सीरियल नंबर होता है, उसको यहाँ पे फिलअप करना है। खाता किस डेट को खुला गया है, उसके बाद डिपॉजिट अमाउंट क्या है, कितना आपने जमा किया है, ये आप यहाँ पे फिलअप कर लें। उसके बाद कोई आंशिक भुगतान प्राप्त हुआ है क्या, तो आपने जो अमाउंट, जैसे अगर आपने दस हज़ार फिलअप किया है और उसके बीच में आपको दो हज़ार पाँच हज़ार रुपये का आपको पेमेंट रिसिप्ट हुआ है तो आप यहाँ पे क्लिक करें, अदरवाइज़ आप क्लिक ना करें। उसके बाद आपने सोसाइटी से कोई ऋण लिया है क्या, आपने नहीं लिया है तो ये दोनों ऑप्शंस आप इन इसको क्लिक ना करें। उसके बाद अपना प्रमाण पत्र यहाँ पे अपलोड करें। उसके बाद दावा जोड़े वाले ऑप्शन पे क्लिक करें। उसी के बाद इसी तरीके से आप कई सारी पॉलिसियों का डाटा इसमें ऐड कर सकते हैं एक साथ। कई जो फार्म है उन सभी का क्लेम एक बार में आप भेज सकते हैं। तो आपके सामने कुछ इस तरीके का सीरियल वाइज आपके सामने ऑप्शंस मिलता जाएगा। सोसाइटी का नाम, सदस्यता संख्या, खाता संख्या, रसीद संख्या, प्रमाण पत्र, जम खाता खोलने का डेट, प्रमाण पत्र संख्या, एडिट और डिलीट का ऑप्शंस मिलेगा। उसके बाद अगला वाला ऑप्शंस मिलेगा, अगला वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करके आगे बढ़ सकते हैं और, और ऐड करना है तो सेम इस तरीके से ऐड करते जा सकते हैं, जितने भी आपके प्रमाण पत्र हैं, जितना भी अमाउंट है वो सारी डिटेल्स के साथ। तो जैसे ही आप पूरा ऐड कर लेते हैं तो इस तरीके का एक पीडीएफ फाइल आएगा। इस पीडीएफ फाइल में आपको अपना एक फ़ोटो अपलोड करनी है, यानी लगाना है। उसके बाद इसको पहले आप डाउनलोड करें। डाउनलोड करने के बाद इसमें साइन करना है। साइन करने के बाद इसको अपलोड भी करना है फ़ोटो या डॉक्यूमेंट्स लगाकर। तो आपके सामने ये इस तरीके का प्रॉपर एक फॉर्म आएगा। फॉर्म में आपको अपना एड्रेस फिलअप करना है। उसके बाद यहाँ पे फ़ोटो अपलोड करना है, यहाँ पे जगह लिखनी है, यहाँ पे सिग्नेचर करना है और मोबाइल नंबर लिखना है। ये इतना डिटेल्स लिखने के बाद इसको आप अपलोड कर दें। जैसे ही अपलोड करते हैं तो आपके सामने यहाँ पे इस तरीके का अपलोड करने के लिए आप ऑप्शंस मिलेगा, दावा अपलोड करेगा, उसके बाद प्रीव्यू देख सकते हैं, उसके बाद पैन कार्ड, अगर पचास हज़ार से ऊपर का जो राशि है तो आपको पैन कार्ड अपलोड करने के लिए कंपलसरी है, नहीं तो आप अपलोड नहीं, आपका अमाउंट नहीं आएगा। तो आपके पास अगर पचास हज़ार से नीचे का तो ये ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा, या मिलेगा भी तो ये मैंडेटरी नहीं है, यानी कंपलसरी नहीं रहेगा। तो आप यहाँ पे पैन नंबर फिलअप करें अगर पचास हज़ार से ऊपर की राशि है, उसके बाद पैन कार्ड की कॉपी अपलोड करें, प्रीव्यू करें। उसके बाद प्रीव्यू मतलब आप चेक कर सकते हैं, प्रीव्यू में क्लिक करेंगे तो इस तरीके का एक पॉपअप विंडो में आपको डाटा डिटेल शो करेगा कि आपने जो डॉक्यूमेंट अपलोड किया वो सही अपलोड हुआ है कि नहीं। फिर उसके बाद अपलोड करे वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आगे बढ़े वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद जैसे ही फाइनल सबमिट करते हैं तो धन्यवाद का इस तरीके का एक ऑप्शन मिलेगा। हम आपके दावा की प्राप्ति स्वीकार करते हैं, आपका दावा अनुरोध संख्या यानी आपका जो भी अब अपने आवेदन अभी किया है उसका रजिस्ट्रेशन नंबर आपकी स्क्रीन पे शो होगा। भविष्य के संदर्भ में, भविष्य के संदर्भ के लिए, भविष्य के संदर्भ के लिए इस तरीके का लिखा हुआ मिल जाएगा। जो भी आपको अपडेट होगा वो एसएमएस, अगर आपने जीमेल ऐड किया है तो उस पर भी आपको मिल जाएगा अपडेट। अगर आपने पूरा डॉक्यूमेंट सही सही अपलोड किया है तो 45 दिन में आपको क्लेम राशि रिफंड हो जाएगी। तो I hope दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए।